Indian Navy Recruitment 2020-21। नमस्कार दोस्तों, इंडियन नेवी के एसएसआर, डबल ए और MR के रिक्रूटमेंट का इंतजार करने वाले अभ्यर्थियों के लिए एक बड़ी खबर। जी हां दोस्तों, लगातार अभ्यर्थियों के कमेंट आ रहे हैं कि सर आखिर इंडियन नेवी का जो एसएसआर, डबल ए और MR का जो रिक्रूटमेंट आएगा वो कब तक आएगा और इस बार का जो रिक्रूटमेंट होगा उसमें कितनी एज से लेकर कितनी एज वाले कैंडिडेटों को शामिल किया जाएगा। इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर कोस्ट गार्ड के लिए आपके लिए वैकेंसी आ चुकी है डोमेस्टिक ब्रांच की। अगर आपने अभी तक फॉर्म अप्लाई नहीं किया है तो जल्दी से अप्लाई कर दीजिएगा, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। इसके साथ ही बात करेंगे आज डिटेल से कि आखिर डबल ए, एसएसआर और MR का नया रिक्रूटमेंट कब तक आएगा, क्योंकि लगातार अभ्यर्थियों का इंतजार हो रहा है। कोविड के चलते हुए इस बार की जो वैकेंसीज है उसमें थोड़ी देरी हो सकती है, लेकिन इसी महीने आपका नोटिफिकेशन आने के पूरे पूरे चांसेज है। और इस बार की जो आपकी वैकेंसी होगी एसएसआर, डबल ए और MR, उनकी अलग अलग कितने पदों पर आपकी भर्ती होने वाले, क्या लंबे समय के कोविड के चलने के बाद में इस बार की जो वैकेंसी होगी उसमें पदों की संख्या काफ़ी ज़्यादा हो सकती है। इसको लेकर पूरी डिटेल से आपको जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं। वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाला है। आप वीडियो के अंत तक आप जरूर बने रहिएगा, साथ में वीडियो को लाइक कर दे और चैनल पे अगर आप पहली बार आए हो और आगे आने वाली इंडियन नेवी के हर प्रकार के रिक्रूटमेंट की अपडेट अगर आप पाना चाहते हो, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर ले। साथ में दोस्तों महत्वपूर्ण जानकारी अपने दोस्तों के पास भी आप जरूर शेयर कर दे। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरूर बताएं कि आप कौन से राज्य से बिलोंग करते हो, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर इंडियन एयरफोर्स की तर्ज पर इंडियन नेवी में भी कई जगहों पर रिक्रूटमेंट रैलियाँ करवाई जाएगी। क्या आपके राज्य में भी कोई भी रिक्रूटमेंट रैली करवाई जाए तो उसकी जानकारी भी आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। तो चलो दोस्तों देखते हैं सारी जानकारी। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो, सबसे पहले बात कर लेते हैं हम वैकेंसी की। इस बार का जो 2021 का navy SSR, डबल ए और MR का जो रिक्रूटमेंट आने वाला है उसमें अलग अलग आपके कितनी वैकेंसीज आएगी, बिल्कुल दोस्तों आपको डिटेल से बता देते हैं। सबसे पहले यहाँ पर बात करेंगे the vacancy detail of Indian Navy double double A SSR 2021 recruitment will be disclosed in the official notification. अब नया नोटिफिकेशन इसका 2021 का जारी होने वाला है, जिसमें इस बार की जो वैकेंसी आएगी दोस्तों उसमें आर्टिफिसर की अकेली जो वैकेंसी आएगी वो 500 प्लस वैकेंसी आपके आने वाली है, जबकि सीनियर सेकेंडरी रिक्रूट से एसएसआर की भी 2200 प्लस वैकेंसी आपको देखने को मिल जाएगी। मैट्रिक रिक्रूटमेंट है उसकी भी वैकेंसी आपको 400 प्लस देखने को मिलेगी। कुल मिलाकर इस बार की वो वैकेंसी आएगी वो 4000 पदों के लगभग इस बार वैकेंसी आपको नेवी एसएसआर उसके साथ ही डबल ए MR की वैकेंसी देखने को मिल जाएगी। इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर डिटेल से बात कर लेते हैं जो इंडियन नेवी का ऑफिशियली नोटिफिकेशन है MR, डबल ए और एसएसआर का, वो कब तक जारी होगा। दोस्तों 100% चांसेज है कि दिसंबर लास्ट तक आपका 2021 का जो न्यू बैच है उसके रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाएंगे। बिल्कुल दोस्तों इंडियन नेवी की तैयारी करने वाले अभ्यर्थियों के लिए एक अच्छी खबर है। यहाँ पर यहाँ पर आपका जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होगा उसमें आपका जनरल ओबीसी के लिए दो सौ रुपये लगने वाला है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर डबल ए के बारे में। सबसे पहले डबल ए के बारे में बात करते हैं तो डबल ए में आपका आर्टिफिशियल अप्रेंटिस में मस्ट हैव क्वालिफाइड 10+2 आप पास होने चाहिए, वो भी 60 मार्क्स एग्रीगेट 60 मार्क्स के साथ में math physics with least one of the the subject, math और फिजिक्स तो आपके होनी चाहिए, उसके साथ में एक सब्जेक्ट आपके केमिस्ट्री बायोलॉजी कंप्यूटर साइंस है तो भी आप डबल ए का फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद में बात करते हैं दोस्तों एसएसआर के बारे में बात करें तो एसएसआर का फॉर्म अप्लाई करने के लिए आपको टेन प्लस टू पास होना चाहिए और टेन प्लस टू में आपके मैथ और फिजिक्स होनी चाहिए, उसके साथ में एक सब्जेक्ट आपका केमिस्ट्री बायोलॉजी या कंप्यूटर साइंस में से होना चाहिए। उसके बाद में दोस्तों नेक्स्ट आता है आपका दोस्तों MR रिक्रूटमेंट। MR की बात करें तो MR आपका जो रिक्रूटमेंट होता है वो आपका दसवीं पास होता है। बिल्कुल दोस्तों मैट्रिक रिक्रूटमेंट होता है, दसवीं पास के लिए होता है और ये भी एक इंडियन नेवी की ही एक ब्रांच है जिसमें आपको इन दसवीं पास होने के साथ ही आपको नेवी में भर्ती होने का मौका मिल जाएगा। अगर आप आर्ट्स कॉमर्स से बिलोंग करते हो और फिर भी नेवी में जाना चाहते हो तो आप दसवीं पास वाली जो आपकी भर्ती है उसमें आप भर्ती हो सकते हो। आपकी एज है दोस्तों वो MR के लिए 1 अगस्त 2000 से लेकर 31 जुलाई 2003 तक आपका अगर जन्म हुआ है तो आप इस नेवी इंडियन नेवी के MR के रिक्रूटमेंट में अप्लाई कर सकते हो। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले डबल ए के बारे में। डबल ए में आपका प्रमोशन कैसे होता है, कैसे सैलरी मिलती है, तो आप खुद देख सकते हो रैंक वाइज। सबसे पहले आप अप्रेंटिस भर्ती होते हो तब आपका जो सैलरी होता है, पे होता है, बेसिक पे होता है, वो 5200 से लेकर 20200 तक होता है। ग्रेड पे आपका 2000 होता है और यहाँ पर आपको एमएसपी 2000 और ग्रुप पे आपको 1400 मिलता है। लेकिन जब आपको आर्टिफिशियल 5 में जाते हो तो पीबी आपका पेस्ट मिलता है, लेकिन आपका यहाँ पर पे है उसके साथ ही आपका ग्रेड पे है वो 2400 हो जाता है। उसके बाद में यहाँ पर आप देख सकते हो ग्रेड पे 2800 और लास्ट टाइम तक आर्टिफिशियल में एमसीपीओ पेस्ट तक आप यहाँ पर प्रमोट हो सकते हो, जहाँ पर आपकी सैलरी काफ़ी ज़्यादा दोस्तों होती है। 4800 ग्रेड पे मिलने शुरू हो जाता है। 4800 ग्रेड पे डिफेंस का बहुत ज़्यादा ग्रेड पे होता है। उसके साथ एसएसआर की बात करें तो एसएसआर का सी मैन जब आप भर्ती होते हो तब आपका ग्रेड पे 2000 होता है, लेकिन सी मैन फर्स्ट बनने पर आपको 2400 ग्रेड पे, लीडिंग सी मैन बनने पर आपको 2800, पेटी ऑफिसर बनने के बाद में 2800, चीफ पैटी ऑफिसर बनने के लिए 4200 और एमसीपीओ सेकंड के लिए 4600, जबकि एमसीपीओ फर्स्ट बनने के लिए आपको 4800 ग्रेड पे का यहाँ पर मिल जाता। दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पर बता देता हूँ, during of initial training, training के समय आपको चौदह हज़ार छह सौ रुपये मंथली यहाँ पर दिया जाएगा। उसके बाद में दोस्तों आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगी तो आपका जो सैलरी, आपका बेसिक पे इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर उनसत्तर हज़ार सौ रुपये तक, उसके हिसाब से आपको एक साथ पेमेंट है वो इंडियन नेवी की तरफ से दिया जाता है।
अब बात आती है दोस्तों सिलेक्शन प्रोसेस की। आखिर इंडियन नेवी का जो सिलेक्शन प्रोसेस होता है वो कैसे होता है? तो दोस्तों सबसे पहले आपका रिटन टेस्ट होगा, चाहे आप MR का अप्लाई करो या फिर एसएसआर या डबल एच, सभी का आप सबसे पहले रिटन टेस्ट करवाया जाता है और रिटन टेस्ट में क्वालिफाई होने वाले कैंडिडेटों का फिजिकल टेस्ट करवाया जाता है और फिजिकल में क्वालिफाई होने वाले कैंडिडेटों का मेडिकल होता है और मेडिकल के बाद में आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाता है। और उसके बाद में जब आप इंडियन नेवी की ट्रेनिंग के लिए चिल्का जाओगे तो वहाँ पर आपका फाइनली मेडिकल होगा, जो कि दोस्तों काफ़ी ज़्यादा टफ होता है। बहुत सारे कैंडिडेट ने देखा भी होगा, अगर इंडियन नेवी में भर्ती हुए हो तो चिल्का से वापस री मेडिकल या मेडिकल में भी अनफिट कर दिया जाता है। इंडियन नेवी का एक बहुत बड़ा यहाँ पर देख सकते हो, क्योंकि मेडिकल फिट होते हुए भी ट्रेनिंग के समय जाते समय भी मेडिकल में बाहर कर दिया जाता है। तो दोस्तों आपके लिए अच्छी खबर है, क्योंकि अब यहाँ पर इंडियन नेवी का जो नया रिक्रूटमेंट है वो ऑफिशियली तरीके से इसी महीने लास्ट तक जारी होने के पूरे पूरे चांसेज है, क्योंकि लगातार अभ्यर्थियों के कमेंट आ रहे थे कि सर इंडियन नेवी का रिक्रूटमेंट कब तक आएगा, कितना इंतजार और करना पड़ेगा। तो दोस्तों अब आपको इंतजार ज़्यादा नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि 2021 का जो बैच है वो आपका अब जल्द ही इसी महीने ऑफिशियली नोटिफिकेशन के तौर पर आने वाला है। क्योंकि दोस्तों इंडियन नेवी का जो पहले वाला रिक्रूटमेंट था वो अब लास्ट चरण में है, बिल्कुल दोस्तों लास्ट चरण में है और ऐसे में नया रिक्रूटमेंट आपका अब इंडियन नेवी के द्वारा जल्द ही जारी किया जाएगा। तो दोस्तों ये थी एक मेरे द्वारा दी गई छोटी सी जानकारी। जानकारी अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पे अगर आप पहली बार आए हो और इंडियन नेवी की आगे आने वाले हर प्रकार के रिक्रूटमेंट की अपडेट अगर आप पाना चाहते हो, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ में महत्वपूर्ण जानकारी अपने दोस्तों के पास में भी आप जरूर शेयर कर दें। इंडियन नेवी डबल ए और एसएसआर का जो पेपर होता है वो सौ क्वेश्चन आते हैं, वो सौ मार्क्स का होता है, जिसमें साठ मिनट मिलती है। जबकि नेवी MR का आपका जो पेपर होता है उसमें पचास क्वेश्चन आते हैं और पचास ही मार्क्स का होता है और यहाँ पर आपको तीस मिनट का समय मिलता है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।